हेलो फ्रेंद्स वेलकम बैक टू माई चैनल आज हम बनाने वाले मेथी का पराथा जो सिर्फ तस मिन्ट में बनकर तयार हो जाती है तो चलिए देख लेते हैं उसे बनाने के लिए मैं क्या क्या चीज़ चीज़ चाहिए सबसे पहले मैंने यहां पर आटा ले लिया है आटा मैंने आदा किलो के करीब लिया है और मिर्थी मैंने तीन सो ग्राम भी करीब लिया था उसे अच्छे से साफ करकी धोकर और बारीक काट कर ले लिया है मैंने इन दोनों को mix करने के बाद मैं इसमें नमक एड़ करूँगी स्वाद अनुसार और उसकी बाद मैं इसमें हल्दी एड़ करूँगी 2 टी स्पून के गरीब और धनिया पाउडर एड़ करूँगी 2 टी स्पून उसके बाद सुके मसाले में मैं इसमें जीरा एड़ कर रही हूं 2 टी स्पॉन और 3 टी स्पॉन मैं इसमें अजवाइन एड़ करूंगी अजवाइन एड़ करने से ये डाजेशन में बहुत हेल्प करता है उसके बाद मैं 3 टेबल स्पॉन ओयल एड़ कर रही हूं पस थोड़ा सा एड़ करना है क्यूंकि मेति के पराथे में जाहदा हरीमिस条8 करते हैं और इसे अपको आप枉 बेल करका प्रॉब्लम नहीं करेगी डो ait music哎 हरीमिस आपकूने के बाद व입 भाद हम यहां पर हरा धन्या भी डाट करेंगे आप चाहे तो धन्य को skip कर सकते हैं बट वो बहुत अच्छा टेस्ट देता है इसमें धन्य को मैंने साफ करके अच्छे से धो लिया है उसके बाद मैं इसे बारीक काट करके इसमें add कर दूँगी आप चाहे तो इसमें प्यास भी add कर सकते हैं प्याज को बारीग काट ले और इस स्टेज पे उसे भी आड़ कर दे फिर आड़ करने के बाद सबको अच्छे से मिक्स कर ले और हलकी गुन गुने पानी से इस आटे को गुन दे आटा हमें सक्त लगाना है जादा नर्म आटा नहीं लगाना है थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर हम आटे को गुनना शुरू करेंगे अच्छे से और ये देखे आटा हमारा गुन कर तयार होने वाला है बस ध्यान रखे आप पानी बिल्कुल थोड़ा थोड़ा इस्तमाल करें और ये देखिया आठा हमारा बिल्कुल तैयार है बस हमें इसे थोड़ा स्मूध कर लेना है आठा मेरा लग चुका है अब मैं इसमें वन टीस्पून के करीब बिल्कुल थोड़ा सा तेल लगा दूँगी ताकि आठा उपर से सुखे न और अब हम इसे बनाना शुरू करेंगे सबसे पहले मैंने एक बड़े साइज का डो अपने हाथ में लेकर उसे अच्छे से रोल कर लिया है यह पराठा थोड़ा मोटा ही अच्छा लगता है अगर आप इसे जादा पतला करेंगे तो यह बिस्कित की तरह क्रिस्पी हो जाएगा बिल्कुल तो आप ध्यान रखें इसे मकी की रोटी की तरह थोड़ा मोटा ही बेले रोटी के जैसे ना बनाएं से और गरम तवे पे मैंने इसे डाल दिया है पहले यह वन साइड से मैं इसे सेख लूगह अच्छा से यह देखिए इस साइड से सेख चुका है अब मैं इस साइड घी अपलाई कर दूंगी अब गी की जगह पे बटर भी यूज कर सकते हैं और यू विश इसे अच्छे से अपलाई करें स्पून से और उसकी बाद आप इसे पलट देंगे दूसरी साइड से ये पूरा सिक चुका है अच्छे से तो अब मैं इस साइड में भी घी अपलाई कर दूंगी और इसे अच्छे से अपलाई करूंगी ताकि ये सारे साइड में लग जाए और फिर से इसे पलट कर दूसरी साइड से भी सेक लोंगी अब चाहे तो एक पराथा तयार है इसे से फिलें दोनों साइड से प्रेस करके अब मैं आपको इसे सर्फ करके दिखाती हूं यह देखिए हमारा पराथा तयार है उमीद करती हूं आपको यह रेशीपी पसंद आई होगी अगर पसंद आई तो मेही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और इस वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें, थैंक यू